हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Physics with pragya में। तो आप देख सकते हैं आज का आपका जो टॉपिक है वो Physics का बिल्कुल भी नहीं है। टॉपिक आप देख सकते हैं, टॉपिक हमने Physics का बिल्कुल भी नहीं लिया। तो टॉपिक किसका है? टॉपिक आपका हमने हिंदी का लिया है, ठीक है। हिंदी में आपका है खंड काव्य, जो आपके यहाँ खंड काव्य चलता है rashmirathi Khand Kavya, तो हमने उसके बारे में बात करी है, जो जिसको लिखा है रामधारी सिंह दिनकर जी ने। रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा रचित rashmirathi Khand Kavya, जिसकी प्रथम सर्ग है कर्ण के शौर्य का प्रदर्शन। तो इसका जो नायक है रश्मिरथी, जो इनका खंडकाव्य रामधारी सिंह दिनकर जी का, इनका इनमें इसमें जो नायक है वो कर्ण है, ठीक है। कर्ण के ऊपर पूरी जो चारित्रिक घटनाएँ हुई थी महाभारत में, तो उसके बारे में बात की गई है। तो प्रथम सर्ग का प्रारंभ कर्ण के शौर्य प्रदर्शन से होता है। जब गुरु द्रोणाचार्य जी सभी कौरवों और पांडवों का शौर्य प्रदर्शन, उनकी जो अब उन्होंने भाई जो विद्या सिखाई थी शौर्य शस्त्र की, तो उसका प्रदर्शन करने जा रहे थे। तो उसी टाइम कर्ण के शौर्य प्रदर्शन जो कर्ण ने किया था उसी की ये कथा है, ठीक है। प्रथम सर्ग का प्रारंभ कर्ण के शौर्य प्रदर्शन की कथा है। कर्ण की माता कुंती तथा पिता सूर्यदेव है, ठीक है, जिसको कुंती लोकलाज के भय से नदी में बहा देती है। क्योंकि क्यों बहा देती है? क्योंकि कुंती को जब कर्ण हुए तो वो विवाह से पूर्व, मतलब कि जब जैसे कुमारावस्था में होता है ना, तो उस टाइम के कर्ण पुत्र थे, ठीक है, जो कि सूर्यदेव के वरदान से उत्पन्न हुए थे, जिसको लोकलाज के भय से कुंती नदी में बहा देती है। और जिसे जो जो जिसे सारथी, जिसे सूत कहते हैं ना, सूत पुत्र कहते हैं कर्ण को, तो सारथी अपना पुत्र बनाकर उसे पा लेता है, तो उसको अपना पुत्र बनाकर उसका पालन पोषण करता है। सूत के घर पलकर भी, सूत पुत्र होकर भी कर्ण परशुराम जी से शिक्षा ग्रहण करके महान शूरवीर, दानवीर और महान धनुर्धारी बन जाता है, ठीक है। सूत पुत्र होकर भी कर्ण परशुराम जी से शिक्षा ग्रहण करके शूरवीर, दानवीर और धनुर्धारी बन जाता है, क्योंकि गुरु द्रोणाचार्य उसे शिक्षा देने से मना कर देते हैं, क्योंकि वो सूत पुत्र होता है, इसलिए परशुराम जी उसे शिक्षा देते हैं, ठीक है। एक बार एक बार गुरु द्रोणाचार्य, जो कि कौरवों और पांडवों के गुरु थे, राजगुरु थे, ठीक है, गुरु द्रोणाचार्य कौरवों और पांडवों के युद्ध कौशल, जो शस्त्र कौशल उन्होंने सिखाया था, उसका सार्वजनिक प्रदर्शन करवा रहे थे, ठीक है। तब सब लोग क्या हुआ, अर्जुन ने जो अपना रण कौशल लिखा है धनुर्विद्या का, उसको देख के सब लोग क्या हो गए, आश्चर्यचकित हो गए। उसी टाइम क्या होता है, जब अर्जुन अपना रण कौशल दिखा रहा था, सब लोग आश्चर्य में पड़ गए। उसी टाइम कर्ण वहाँ पे आ जाता है जहाँ पे वो रण कौशल चल रहा था, और वो अपना शक्ति प्रदर्शन करता है, तो लोग अचंभित हो जाते हैं, ठीक है। और वो क्योंकि गुरु द्रोणाचार्य जी अर्जुन को क्या महान धनुर्धारी बनाने वाले थे, ठीक है, तो उसी टाइम वो अपना प्रदर्शन करता है और अर्जुन को युद्ध की चुनौती देता है। तो गुरु गुरु द्रोणाचार्य सोचते हैं ये सूत पुत्र है, ये मुझसे शिक्षा लेने आया था और ये राजपुत्र से चुनौती के लिए स्वीकार नहीं है, ठीक है। तो वो कहता है कि एक तुम एक सूत पुत्र हो और राजपुत्र के साथ तुम युद्ध नहीं कर सकते हो। राजपुत्र के साथ युद्ध केवल वही कर सकता है जो कहीं का राजा हो या राजकुमार हो, ठीक है, तो वही राजकुमारों के साथ युद्ध कर सकता है, ठीक। तो ये कहकर मना कर देते हैं। परंतु जो दुर्योधन है, जो आपका कौरव है धृतराष्ट्र का पुत्र दुर्योधन, वो जब कर्ण की ऐसी ऐसी देखता है कि उसके अंदर इतनी उन्नति है, वो धनुर्विद्या में पारंगत है और उसकी तरफ से तो कोई था नहीं कि जो अर्जुन को हरा सके, बाकी सब जितने भी उसके सौ भाई थे तो वो बाकी सब चीज़ में हराने में सबको माहिर थे, लेकिन धनुर्विद्या कोई नहीं जानता था। इसलिए वो सोचता है कि कर्ण अगर मेरे पाले में आ गया तो मैं अगर कभी युद्ध हुआ तो जीत जाऊंगा, ठीक है। तो उसे क्या करता है, कर्ण को अंग देश का राजा बना देता है, ठीक, उसके रण कौशल को देखकर अंग देश का राजा बना देता है। और तब अर्जुन और कर्ण के बीच में प्रतिस्पर्धा होती है। अर्जुन और कर्ण आस आमने सामने युद्ध कौशल का अपने जो धनुर्विद्या थी उसका प्रदर्शन करते हैं और जिसको देखकर सब लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं, क्योंकि सूत पुत्र होते हुए भी, सूत के घर में पलकर भी कर्ण के अंदर इतनी धनुर्विद्या, इतनी इतना पारंगत था कि सब लोग देखकर आश्चर्यचकित हो जाते। तो ये रही प्रथम सर्ग की कथा। तो अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को।